असतत श्रेणी वाले आंकडे अभी तक हमने जो उधारन देखे वे व्यक्तिकत श्रेणी के आंकडे थे ततथा आंकडों की संख्या कम थी लेकिन जब आंकडों की संख्या बहुत अधिक हो तब समांतर मादे की गढणा कैसे करे? कक्षा नवमी की अर्धवार्शिक परिक्षा में 35 विद्यार्थियों के गणित विशे के प्रापतांक इस प्रकार है यहां नियून्तम प्रापतांक 30 तथा अधिक्तम प्रापतांक 48 है हम देख पा रहे हैं कि प्रापतांक 30, 35, 38, 40, 42, 45, 48 तक सीमित है जिनकी ही पुन्रा वृत्ति हो रही है अतह इन आकड़ों को इस तरीके से लिखा जा सकता है प्रापतांक X 30, 35, 38, 40, 42, 45, 48 और उनकी बारंबरता है 6, 5, 6, 8, 6, 2, 2 जब आकड़े इस प्रकार से दिये गए हों तब समानतर मादि की गर्णा करने के लिए आकड़ों या प्रेक्षणों तथा उनके संगत बारंबरताओं के गुड़नफल के योग को बारंबरताओं के योग से भाग कर देते हैं सार्णी में हम देख सकते हैं प्राप्तांग X उनकी बारंबरता F प्राप्तांग तथा संगत बारंबरता का गुड़नफल F X सभी बारंबरताओं का योग समेशन F बराबर 35 है और प्राप्तांग तथा संगत बारंबरता का गुड़नफल का जो योगफल है Summation Fx बराबर 1341 हम जानते हैं कि समानतर माध्य बराबर प्रापतांक वो उनके संगत बारंबरताओं के गुणन फल का योग बटे बारंबरताओं का योग याने कि X बार बराबर F1 X1 धन F2 X2 धन F3 X3 धन F4 X4 धन F5 X5 धन F6 X6 धन F7 X7 पूरे के बटे F1 धन F2 धन F3 धन F4 धन F5 धन F6 धन F7 जहां X1 पहले प्रापतांक तथा F1 उस प्रापतांक की बारंबरता को बता रहा है और इसी प्रकार आगे भी निरुपन दिया गया है बराबर समेशन F1 XI बटे समेशन F1 मान रखने पर 1341 बटे 35 याने की X बार का मान आएगा 38.31 कक्षा नव्मी की अर्धवार्शिक परिक्षा में विद्यार्थियों के गणित विशे का उसत प्रापतांक 38.31 है अब हम उन आकडों के समांतर माधि के बारे में चर्चा करेंगे जिन में आकडों की पुन्रा वृत्ती तो हो रही है पर आकडों की संख्या बहुत अधिक है तब हम उन आकडों को समू में बाट कर समांतर माधि की गर्णा करते हैं आईए इसे एक उधारन से सीखें उधारन एक एक गाउं के माध्यमिक विद्याले में सो विद्यारती है उन विद्यारतियों के घर से विद्याले की दूरियां किलो मीटर में नीचे दी गई है इन आकडों से औसत दूरी ज्यात कीजिए हल दिए गए आकडों में हम देखते हैं कि कई आकडे बहुत बार आये हैं इन में सबसे छोटी संख्य सुन्य और सबसे बड़ी 19 है इन आकडों को हमें समुहों में बाटना होगा जिससे गड़ना असान हो जाए आकडो को चार अंतराल वाले समुहों में बाड़ते हैं जिसे 0-4 km तक की दूरी से आने वाले विद्यारतियों की संक्या ब्यानलिस 4-8 km तक की दूरी से आने वाले विद्यारतियों की संक्या 24 है इतियादी इसी तरह से हम आट से बारा, बारा से सोला और सोला से बीस अंदराल में छात्र की संख्या पता करते हैं विद्यार्थियों के घर से विद्यालय की दूरी किलो में, शून्य से चार किलो मेंटर, चार से आठ किलो मेंटर, आठ से बारा किलो मेंटर और बारा से सोला किलो मेंटर और अंत में सोला से बीस किलो मेंटर विद्यार्थियों की संक्या जिसे हम F से लेंगे विद्यार्थियों की संक्या हमारी 0-4 km में 42 है उसी तरह से 4-8 km में 24 है 8-12 km के लिए 19 है 12-16 km के लिए 9 है और 16-20 km के लिए 6 है मध्यमान X जो है वो हम निकालते है 0-4 को जोड़ेंगे तो 4-0 धन 4 बटा 2 बराबर हमारे पास मध्यमान जो है दो आएंगा उसी तरह से 4 और 8 का योग 12 12 को 2 से भाग करेंगे तो 6 प्राप्त होंगा उसी तरह से 8 और 12 बीस 20 को 2 से भाग करेंगे तो 10 12 और 16 का योग 28 28 को 2 से भाग करेंगे तो 14 और 16 और 20 का योग 36 36 को 2 से भाग करेंगे तो 18 अब विद्यारत्यों की संक्या को 2 से भाग करेंगे और 19 को 10 से गुणा करेंगे तो 190, 9 को 4 से गुणा करेंगे तो 126, और अंत में 16 को 18 से गुणा करेंगे तो 108, यहां पर विद्यात्यों की संख्या का योग जो है, वह सिग्मा FI, जो की कूल इसका योग है 100, और फिर यहां पर FX का जो योग है, उसे हम सिग्मा FI, XI से प्रदर्शित करेंगे, जो की इसका योग जो हो जाएगा, वह है 652, उपर हमने अंतरालों का मध्यमान, अंतराल की दोनों सिमाओं को जोड़कर दो से भाग करके निकाला है, अब हम मध्यमान और विद्यार्थियों की संख्या को के गुणनफल को जोड़कर विद्यार्थियों की संख्या से भाग कर औसत पता कर सकते हैं, हम जानते हैं और विद्यार्थियों की संख्या वा मध्यमान के गुणनफलो का जोड़ बटा विद्यार्थियों की कुल संख्या, बराबर 84 धन 144 धन 190 धन 126 धन 108 बटा विद्यार्थियों की संख्या जो है वो है 100 बराबर 84 धन 144 धन 190 धन 126 धन 108 का योग 652 बटा 100 और इसका मान 6.52 किलो मीटर इस तरह से हमने आसद ग्याद किया आसद को हम एक ऐसी संख्या की रूप में देख सकते हैं जो आंकडों के पूरे समू का एक गुण बताती है जाहिर है यह सबसे कम मान से अधिक तथा सबसे अधिक मान से कम होती है और इन आकडों के बीच में ही होती है इसे अंकगनिती ओसत कहते हैं कर सकते हैं झाल